दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं आपके अपने चैनल पर, मैं आपके अपने चैनल aim education Safar पर आशा करता हूं सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज का मेरा जो टॉपिक है वह एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। यदि इस आप टॉपिक को बखूबी तैयार कर लेते हैं तो आप कोई भी एग्जाम देने जा रही है, चाहे आप पीसीएस का एग्जाम दें या किसी भी डिपार्टमेंट के ग्रुप डी का एग्जाम दें, यहाँ से यदि क्वेश्चन इस टॉपिक से आता है तो मैं वादा विश्वास दिलाना चाहता हूं आपको कि मैं जो पढ़ाऊंगा उसमें से ही आएगा, बाहर नहीं जाएगा। आपसे मेरा विनम्र निवेदन यह है कि आप कॉपी और पेंसिल लेकर के बैठें और मेरे साथ एक बेहतरीन नोट्स बनाएं। और इसके बाद लास्ट बात मेरी यह है, यदि आपको मेरा सेशन अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर लें ताकि मैं जो वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। विश्व स्तर में जो भी मैं वीडियो आप तक बना चुका हूं, अब तक तो दो वीडियो बना चुका हूं, एक आसियान की और एक सार्क की। इससे पहले की वीडियो में आप जाकर के उन्हें देख लें। ये तीसरा जो टॉपिक है वो BRICS है। कौन सा है मित्र? BRICS, BRICS संगठन। मैं आपको ये बताऊंगा कि BRICS क्या है, इसकी स्थापना किसे देख करके की गई है, इसके बारे में बताऊंगा, और इसमें कौन कौन से देश सम्मिलित हैं और इसका क्या टारगेट है, क्या उद्देश्य है। तो आप मेरे साथ इस तरह से डाल लीजिए, हेडिंग डाल लीजिए BRICS. ये BRICS है, BRICS संगठन है। सबसे पहले हमें इसमें पढ़ना क्या क्या है ये सब चीज हम देखेंगे, इसमें पढ़ना क्या क्या है। तो सबसे पहले इसका संक्षिप्त, इसका पूरा नाम, पूरा नाम क्या है, उसके बाद संस्थापक देश, देश, उसके बाद हम देखेंगे वर्तमान देश। मित्र ये पढ़ने का तरीका है। सबसे पहले इसका पूरा नाम देखेंगे हम, इसके बाद हम इसमें देखो हर टॉपिक को पढ़ने से पहले उसमें यह देखना चाहिए कि उसमें हमें पढ़ना क्या है, कौन एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो इसका पूरा नाम क्या है, संस्थापक देश कौन से हैं, वर्तमान देश के कौन से हैं, इसकी स्थापना कब हुई थी, BRICS संगठन की स्थापना कब हुई थी। इसके बाद देखेंगे हम इसका मुख्यालय कहां पर है। क्या मित्र, इसका मुख्यालय कहां पर है ये हम देखेंगे। उसके बाद इसका प्रथम सम्मेलन, कब हुआ था, वर्तमान में इसका कौन सा सम्मेलन होना है, वर्तमान सम्मेलन, और उसकी थीम क्या है, वर्तमान सम्मेलन और उसकी थीम क्या है। इसके बाद देखेंगे कि विश्व की कितने प्रतिशत जनसंख्या इस सम्मेलन इन देशों में सम्मिलित है और वर्ल्ड का, विश्व का कितने परसेंट जीडीपी को ये संभाले हुए है और कितने परसेंट व्यापार इन देशों पर निर्भर है। विश्व का, वर्ल्ड का कितने परसेंट व्यापार इन देशों पर निर्भर है। इसके बाद देखेंगे इसके कौन-कौन से संगठन हैं, इसके संगठन कौन-कौन से हैं, मतलब BRICS का कोई और संगठन है तो इसके संगठन कौन-कौन से हैं, इन सब बातों पे हम लोग चर्चा करेंगे। और इसके बाद ये देखेंगे कि अपना जो भारत है, कौन? भारत, भारत में इसका कितनी बार सम्मेलन हो चुका है, हुआ है। मित्र, इन टॉपिक को अगर आप पढ़ लेते हैं, इन टॉपिक को यदि आप पढ़ लेते हैं तो मैं विश्वास दिलाता हूं कि यहां से कोई भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि BRICS में जो पढ़ना है वो आपको इन सब शब्दों में देखने के लिए मिल जाएगा। इसका एक पॉइंट और रह गया, इसके गठन के उद्देश्य क्या है या महत्व क्या है, इसका गठन क्यों किया गया था, ऐसी कौन सी आवश्यकता पड़ गई थी, इस कारण इसका गठन किया गया था। तो इसमें आपको BRICS क्या है, इसका पूरा नाम क्या है, इसके संस्थापक देश कौन-कौन से हैं, इसकी स्थापना कब हुई, इसका मुख्यालय कहां पर है, इसका पहला सम्मेलन कब हुआ, कहां पर किया गया था, वर्तमान सम्मेलन इसका कहां 2022 में किया गया है, इसमें इन जो देश हैं वर्तमान समय में उनमें कितनी पॉपुलेशन निवास करती है विश्व की, जीडीपी का कितना योगदान है, व्यापार या ट्रेड का कितना योगदान है, और इस संगठन के जो BRICS जो संगठन है इसके और कोई उप संगठन कौन-कौन से हैं, इसके बाद इसका उद्देश्य क्या है, भारत में इसका सम्मेलन कितनी बार किया जा चुका है। यदि मित्र इन टॉपिकों को आप क्रम बाई क्रम अध्ययन कर लेते हैं तो कोई क्वेश्चन बाहर जाने का सवाल ही नहीं है। तो आइए हम इसका क्रमबद्ध तरीके से अध्ययन करते हैं। तो देखिए मित्र, सबसे पहले इसको हटाना पड़ेगा, इसको हटाना पड़ेगा मित्र। तो देखिए, आप आइए, अध्ययन करिए और इसके साथ अपना नोट्स बनाइए। सबसे पहले जो BRICS है, ये BRICS है, BRICS में पांच देश सम्मिलित हैं। कितने मित्र? पांच देश सम्मिलित हैं। अगर पूछा जाता है कि वर्तमान में इसमें कितने देश सम्मिलित हैं, तो आप बहुत आराम से बता सकते हैं कि BRICS में पांच देश सम्मिलित हैं। अब कौन-कौन से सम्मिलित हैं वो आप देखिए, कौन-कौन से देश सम्मिलित हैं उन्हें आप देखिए। सबसे पहले बी से क्या हुआ? Brazil. क्या हुआ मित्र? Brazil. बी से क्या हुआ? Brazil, दक्षिण अमेरिकी देश है। और इसका एक शहर है मित्र, बंदरगाह है सेंटियागो, जिसे कॉफी बंदरगाह कहते हैं। इस विश्व में सबसे अधिक कॉफी इसी में प्रोडक्शन होती है, उत्पादन होती है Brazil में। बी से क्या हुआ? Brazil. आर से क्या हुआ? रूस। क्या हुआ? रूस। आई से अपना प्यारा भारत India हुआ। क्या हुआ? India. सी से China मतलब चीन, और एस से South Africa, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका। इस तरीके से देखा जाए तो इसमें पांच देश सम्मिलित हैं। सबसे पहले Brazil, उसके बाद रूस, उसके बाद India अपना भारत, सी से China हो गया, एस से South Africa. एक बार फिर देखेंगे, बी से Brazil, आर से रूस, आई से India, सी से China, एस से South Africa, दक्षिण अफ्रीका। यदि इनकी कैपिटल पूछी जाए तो Brazil की राजधानी ब्राजीलिया है, रूस की मास्को है, India की भारत है, चीन की बीजिंग है, दक्षिण अफ्रीका की कौन सी है बताएंगे आप? सेंटियागो। तो आप ये पांच कंट्री हैं, पांच कंट्री को आप याद रखिए। इसका संक्षिप्त नाम यही है। अगर इसका संक्षिप्त नाम पूछा जाता है तो बता सकते हैं Brazil, रूस, India, China, दक्षिण अफ्रीका। इसे आप नोट कर लीजिए। अब देखिए इसकी जो स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना कब हुई थी मित्र? इसकी स्थापना स्थापना में आएंगे 10 जून 2006 में की गई थी। कब की गई थी मित्र? 10 जून 2006 में की गई थी इसकी स्थापना। BRICS की स्थापना कब हुई थी? 2006 में की गई थी। लेकिन इसका प्रथम सम्मेलन 2009 में हुआ था। कब हुआ था? 2009 में हुआ था। इसका प्रथम सम्मेलन कब हुआ था? 2009 में हुआ था। जब इसकी स्थापना की गई थी मित्र, उस समय उस इसमें केवल 4 देश सम्मिलित थे। जब इसकी स्थापना की गई थी उस समय मित्र इसमें 4 देश सम्मिलित थे। तब इसे BRICS नहीं कहा जाता था, केवल ब्रिक कहा जाता था। क्या कहा जाता था? ब्रिक कहा जाता था। उस समय इसमें 4 देश सम्मिलित थे। नंबर 1 Brazil, नंबर 2 रूस, नंबर 3 चीन, या India लिख देते हैं, भारत लिखते हैं अपना, भारत क्रम से, और नंबर 4 पे है चीन। नंबर 4 पे है क्या है? चीन है। तो जब स्थापना हुई थी उस समय इसमें 4 देश थे, Brazil, रूस, India और China. 4 देश इसमें मित्र सम्मिलित थे। ये आपको क्लियर हुआ। अच्छा, एक क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें कि जो BRICS शब्द है, BRICS शब्द है, इसको सबसे पहले किसने बताया था कि BRICS ये शब्द है और BRICS में ये ये देश सम्मिलित होने चाहिए? तो उनका नाम था, जो चीन के थे, एक जिमलिन नामक व्यक्ति थे। कौन थे? जिमलिन। जिमलिन, जिमलिन नामक व्यक्ति थे जिन्होंने BRICS शब्द का प्रयोग किया था। ब्रिक शब्द का शब्द का प्रयोग किया था। ये पूछा जाता है कि ब्रिक शब्द का प्रयोग किसने किया था, तो आप बता सकते हैं जिमलिन, जो China के थे, ये चीन के उद्योगपति थे। कौन थे? उद्योगपति थे। जैसे अपने यहां उद्योगपति हैं, उसी तरीके चीन में ये उद्योगपति थे जिमलिन। उन्होंने BRICS शब्द का पहली बार प्रयोग किया था। जब स्थापना हुई थी 2006 में, तब इसे ब्रिक कहा जाता था, उस समय 4 देश सम्मिलित थे। लेकिन उसके बाद 2009 में इसका सम्मेलन होता है। कहां होता है? 2009 में इसका पहला सम्मेलन कहां पर होता है मित्र? रूस में होता है। कहां पर होता है? रूस में होता है। आप याद रखेंगे कि BRICS का पहला सम्मेलन कहां पर हुआ था? रूस में हुआ था। रूस के येकेतेनबर्ग में, रूस के रूस के येकेतेनबर्ग, येकेतेनबर्ग नगर में हुआ था। येकेतेनबर्ग नगर में हुआ था। इनका जो पहला सम्मेलन है वो येकेतेनबर्ग नगर में हुआ था। तो आपको ये क्लियर हुआ स्थापना कब हुई और स्थापना समय कितने देश सम्मिलित थे। इसके बाद इसका पहला सम्मेलन 2009 में होता है, रूस में होता है और येकेतेनबर्ग नगर में होता है। इसको आप नोट कर लीजिए मित्र। उसके बाद देखिए मित्र, इसके बाद देखिए अगर पूछा जाए जो पहले इसमें चार देश सम्मिलित थे 2012 में, सॉरी 2010 में, 2010 में, 2010 में BRICS देशों में, ब्रिक देशों में दक्षिण अफ्रीका को, को सम्मिलित किया गया था। किसको सम्मिलित किया गया था मित्र? 2010 में BRICS जो, जो BRICS था, ब्रिक था, उसमें दक्षिण अफ्रीका को सम्मिलित करके इस संगठन का नाम BRICS पड़ गया। कब क्या पड़ गया? BRICS पड़ गया। तब से इसे BRICS कहते हैं। तब से इसे क्या कहते हैं? BRICS कहते हैं। अब देखिए मित्र, इसके बाद एक रोचक बात और है, इसका जो सम्मेलन होता है वो इसी के अल्फाबेट के अकॉर्डिंग होता है। जैसे मान के चलिए पहले Brazil में हुआ, उसके बाद इसका सम्मेलन होगा वो रूस में होगा, उसके बाद किसमें होगा? भारत में होगा, उसके बाद किसमें होगा? China में होगा, China के बाद फिर South Africa में होगा, South Africa के बाद फिर Brazil में होगा। इस तरीके से इसका सम्मेलन होता है, जिसे आप समझ गए होंगे। लेकिन 2022 का, कब का? 2022 का जो चौदहवां सम्मेलन था, कौन सा मित्र? चौदहवां सम्मेलन था, कौन सा? 2022 का चौदहवां सम्मेलन था। अगर पूछा जाता है 2022 में जो सम्मेलन हुआ है वो कौन से क्रम का सम्मेलन है, तो आप बता सकते हैं चौदहवें क्रम का सम्मेलन है। कौन से क्रम का? चौदहवें क्रम का सम्मेलन है और ये चीन में आयोजित किया गया था, चीन में आयोजित किया गया था। इसके बाद एक रोचक बात और बताएंगे आपको इसी में कि इसका जो मुख्यालय है, इसका BRICS का जो मुख्यालय है वो इसी चीन के शंघाई शहर में है। कहां पर है? शंघाई शहर में है। कहां पर है मित्र? शंघाई शहर में है। आप देखिए 2010 में इसमें दक्षिण अफ्रीका सम्मिलित कर लिया गया है, तब से इसे BRICS कहते हैं। 2022 का जो सम्मेलन हुआ है, जो क्रम से चौदहवें नंबर का है, यह चीन में आयोजित किया गया है, चीन में आयोजित किया गया है। और क्योंकि इसका मुख्यालय कहां पर है? शंघाई चीन में है। कहां पर है? शंघाई चीन में है। यह पूछा जाता है, जिसे आप याद रखेंगे। और इसके बाद अगर कहा जाए कि 2023 में, 2023 में पंद्रहवां, कौन सा मित्र? पंद्रह, चौदहवां, पंद्रहवां आएगा। 2023 में पंद्रहवां BRICS का सम्मेलन, सम्मेलन आप बता सकते हैं India के बाद किसमें होगा? China में होगा, सॉरी दक्षिण अफ्रीका में होगा। कहां पर होगा? दक्षिण अफ्रीका में होगा। दक्षिण अफ्रीका किसमें किया जाएगा? दक्षिण अफ्रीका में इसका सम्मेलन किया जाएगा। पंद्रहवें नंबर का होगा। BRICS का पंद्रहवां सम्मेलन कहां पर होगा? दक्षिण अफ्रीका में होगा। क्योंकि आप इसके अल्फाबेट से मिला सकते हैं। अगर आपको यह पता है कि 2022 का China में हुआ है और आपका सीरीज मालूम है, तो आप तुरंत बता देंगे दक्षिण अफ्रीका में पंद्रहवां होने के लिए जा रहा है। इसको मित्र आप नोट कर लीजिए। इसके बाद देखिए, इसके बाद देखेंगे आप जो BRICS देश है, BRICS संगठन है, जो आपका BRICS संगठन है, इसमें विश्व की लगभग 43% जनसंख्या, ये पूछा गया है मित्र, 43% जनसंख्या का नेतृत्व करता है। मतलब यह है जो BRICS देश हैं इसमें विश्व की लगभग लगभग 43% जनसंख्या निवास करती है। जो BRICS देश हैं इसमें विश्व की 43% पॉपुलेशन निवास करती है और 17% यू 17% विश्व में व्यापार की भागीदारी है। कितनी मित्र? 17% व्यापार की में भागीदारी है। अगर विश्व का व्यापार 100% है तो 17% जो व्यापार है जो इन्हीं देशों के द्वारा संचालित किया जाता है। और जीडीपी की बात की जाए इसमें, अगर जीडीपी की बात की जाए, अगर जीडीपी की बात की जाए तो लगभग लगभग 30% जीडीपी, जीडीपी विश्व की 30% जीडीपी का ये नेतृत्व करते हैं ये देश। 30% जीडीपी इन देशों की है विश्व में, 70% देश अलग निर्भर करते हैं। अच्छा, एक बात बताऊं आपको, ये जो BRICS है, इस देश, इन जो संगठन, जो संगठन है देशों का, इसका गठन किस देश, किस संगठन को देखते हुए किया गया था, तो आप बता सकते हैं बहुत आराम से। जो जी सेवन कंट्री है वर्तमान समय में, पहले जी एट थे, अब जी सेवन कंट्री है, उनको देखते हुए BRICS देशों का संगठन किया, गठन किया गया था। BRICS देशों ने अपना एक संगठन बनाया था, किसको? जी सेवन को देखते हुए, जिसमें विश्व की 43% जनसंख्या निवास करती है, 70% व्यापार में भागीदारी है और 30% जीडीपी इसका अपना योगदान देती है। अब तक देखें मित्र, भारत में 3 बार यह समिट हो चुकी है, यह सम्मेलन हो चुका है, हो चुका है। भारत में 3 बार सम्मेलन ये हो चुका है इसका, BRICS का। कब कब हुआ है मित्र वो बताऊंगा आपको, आपने नोट कर लिया होगा ये। अब देखिए, जो BRICS देश है इसका अपना एक बैंक है। मैंने बताया कि इस संगठन का भी कोई उप संगठन है। जो वर्ल्ड बैंक है, सॉरी, जो BRICS देश है देशों ने विश्व बैंक की तरह से ही अपना एक बैंक बनाया है जिसे न्यू डेवलपमेंट बैंक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? New development bank, N E W, new development bank. इन्होंने विश्व बैंक की तर्ज पर अपना खुद का बैंक बनाया है जिसमें हंड्रेड बिलियन यूएस डॉलर, जब इसकी स्थापना हुई थी उस समय इस बैंक के पास हंड्रेड बिलियन यूएस डॉलर इन्होंने इकट्ठा किया था बैंक के लिए, बैंक की स्थापना के लिए। यदि कोई बैंक मतलब स्थापना की जाती है तो उसके लिए वह अपना अपने पास कुछ पूंजी रखता है। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक, अगर क्वेश्चन मित्र ऐसे पूछा जाता है कि न्यू डेवलपमेंट बैंक किस संगठन से संबंधित है, तो आप बहुत आराम से बता सकते हैं कि BRICS देशों से संबंधित है। क्वेश्चन पूछा गया है मित्र कि एन, एनडीपी है, एनडीबी है, न्यू डेवलपमेंट बैंक है, इसका संबंध किस संगठन से है, तो आप बता सकते हैं BRICS संगठन से है। किससे? BRICS संगठन से है। जब इसकी, इसकी स्थापना हुई थी तब हंड्रेड बिलियन यूएस डॉलर इन्होंने अपनी पूंजी रखी थी, जिसमें, जिसमें इकतालीस परसेंट, कितना मित्र, इकतालीस परसेंट चीन का योगदान था, अठारह परसेंट भारत का योगदान था, पांच परसेंट दक्षिण अफ्रीका का योगदान था, इसके बाद अठारह परसेंट रूस का योगदान था, उसके बाद अठारह परसेंट ही Brazil का योगदान था। किसका? Brazil का योगदान था। जब न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना हुई उस समय hundred billion dollar US dollar का जो पूंजी रखी गई उसमें इकतालीस परसेंट चीन का योगदान था, अठारह परसेंट भारत का, पांच परसेंट दक्षिण अफ्रीका का, रूस अठारह परसेंट रूट का, रूस का, अठारह परसेंट Brazil ने इस तरह योगदान दिया था। इस तरीके से हंड्रेड बिलियन यूएस डॉलर हुआ था। यह पूछा गया है मित्र। इसका जो मुख्यालय है मित्र, इसका मुख्यालय बहुत पूछा जाता है कि जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है इसका मुख्यालय कहाँ है?
तो इसका मुख्यालय बता सकते हैं चीन में है। कहां पर है? चीन में है। कहां पर इसका मुख्यालय? चीन के शंघाई शहर में। कहां पर मित्र? शंघाई शहर में इसका मुख्यालय है। अगर न्यू डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय पूछा जाता है तो आप बता सकते हैं कि चीन में है और चीन के शंघाई शहर में है। इसके बाद इसका जो, जो क्षेत्रीय, क्षेत्रीय मुख्यालय पूछा जाता है, मुख्यालय अगर पूछा जाता है इसका क्षेत्रीय मुख्यालय कहां पर है, तो आप बहुत आराम से बता सकते हैं जॉनसनबर्ग। जॉनसनबर्ग यह दक्षिण अफ्रीका में है। कहां पर है? दक्षिण अफ्रीका में है। प्रिटोरिया इसकी राजधानी है दक्षिण अफ्रीका की। तो इसका क्षेत्रीय मुख्यालय न्यू डेवलपमेंट का जो मुख्यालय है वो शंघाई चीन में है। और क्षेत्रीय मुख्यालय की बात की जाए तो जॉनसनबर्ग जो कहां पर है? दक्षिण अफ्रीका में है। कहां पर मित्र? दक्षिण अफ्रीका में। इस तरीके से पढ़िए। इसके बाद इसके जो अध्यक्ष हैं, इसके जो अध्यक्ष हैं मित्र, इसके जो अध्यक्ष हैं मित्र, इसके जो पहले अध्यक्ष बनाए गए थे वो भारत के बनाए गए थे। कौन थे? के वी कामत। कौन थे? के वी कामत। इसके जो पहले अध्यक्ष बनाए गए थे मित्र वो कौन थे? वो भारत के, उनका नाम क्या था? के वी कामत। के वी कामत का संबंध निम्न में से किससे? एनडीबी से है। किससे? एनडीबी से। कभी-कभी आप, आ, जैसे पीसीएस ऐसा एग्जाम देते हैं तो वहां पर मैचिंग के लिए, आ, ये क्वेश्चन आ जाते हैं, तो आप बता सकते हैं बहुत आराम से कि एनडीबी का संबंध किससे है? के वी कामत से है। किससे? के वी कामत से है। और ये एनडीबी के न्यू डेवलपमेंट बैंक के प्रथम अध्यक्ष बनने का सौभाग्य इन्हें प्राप्त हुआ था के वी कामत को। इसे मित्र आप नोट कर लीजिए। अच्छा, new development bank, new development bank की स्थापना कब की गई? अगर आपसे पूछा जाता है कि न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना कब की गई थी, तो आप बता सकते हैं इसकी स्थापना, इसकी स्थापना 2014 में की गई थी। कब की गई थी? 2014 में की गई थी। लेकिन ये कहां पर की गई थी? तो दक्षिण अफ्रीका में की गई थी। कहां पर की गई थी? दक्षिण अफ्रीका में की गई थी। लेकिन मित्र इसका जो प्रारूप था, इसका जो प्रारूप था वो 2012 में, सॉरी 2012 में जो संगठन कम है, 2012 में इस संगठन का जो दिल्ली में सम्मेलन हुआ था हमारे भारत में, दिल्ली में सम्मेलन हुआ था हुआ था उसमें इसका पूरा खाका तैयार कर लिया गया था। मैं बताता हूं आपको कि 2012 में ब्रिक्स का दिल्ली में सम्मेलन हो चल हुआ था, उस समय जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है इसका पूरी तरह से खाका तैयार कर लिया गया था। और 2014 में दक्षिण अफ्रीका में इस बैंक की जो सम्मेलन हुआ 2014 में, तो इस बैंक की स्थापना मतलब स्थापना की कर दी गई कि यह bank new new development bank चीन में इसका मुख्यालय होगा और इसके अध्यक्ष के वी कामत होंगे। इसे आप नोट कर लीजिए। अब देखिए जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है इसका टारगेट क्या है, इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य मोस्टली यह है, जितने ब्रिक्स देश हैं उनका बुनियादी ढांचा और सतत विकास, बुनियादी ढांचा और सतत विकास इसका प्रमुख टा, टारगेट है। न्यू डेवलपमेंट बैंक का टारगेट क्या है तो आप बता सकते हैं, बुनियाद सहयोगी देश, सहयोगी देशों का बुनियादी ढांचा ढांचा और सतत विकास विकास इसका हमेशा टारगेट रहता है न्यू डेवलपमेंट बैंक, बैंक का। अब देखिए मित्र, एक अच्छा क्वेश्चन और बनता है यहां से। यह पूछा जाता है कि न्यू डेवलपमेंट बैंक के कितने देश सदस्य हैं। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक के जो सदस्य पूछे जाते हैं, सदस्य पूछे जाएं तो आप बहुत आराम से बता सकते हैं। पांच तो आपके वही हैं ब्रिक्स वाले, कौन से वाले? ब्रिक्स वाले पांच हो गए। इसके बाद देखेंगे पांच के अलावा एक उरुग्वे है, उरुग्वे। उसके बाद यूएई मतलब संयुक्त अरब अमीरात, उसके बाद मिस्र, कौन सा? मिस्र देश भी इसका सदस्य है मित्र न्यू डेवलपमेंट बैंक का। और उसके बाद बांग्लादेश, अपना देश, अपना पड़ोसी बांग्लादेश। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक में इस तरीके से अगर देखा जाए तो टोटल नौ मेंबर हैं। कितने हैं? नौ सदस्य हैं। कितने हैं? नौ सदस्य हैं। अगर पूछा जाता है कि न्यू डेवलपमेंट बैंक के कितने सदस्य देश हैं तो आप बता सकते हैं नौ हैं। पांच आपके वही BRICS वाले, उसके बाद उरुग्वे, यूएई, यूनाइटेड यूएई, संयुक्त अरब अमीरात, मिस्र और बांग्लादेश, ये इसके मोस्टली सदस्य हैं। तो मित्र BRICS से यहां से कोई क्वेश्चन आता है, जिस तरीके से मैंने बताया है उस तरीके से आप नोट कर लिया हुआ आपने, तो मैं जानता हूं कि यहां से कोई क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा। आप चाहे कोई भी एग्जाम दे रहे हो, यहां से कोई क्वेश्चन बाहर जाने की संभावना नहीं है। तो दोस्तों मेरा सेशन अगर आपको अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट्स करिए। आप मुझे अपना भाई, दोस्त, गुरु जो भी मानते हैं, मैं आपका शुक्रिया करता हूं अगर आप ऐसा करते हैं। जय हिंद, जय भारत।